Let's do question number 10th of exercise 5F that is fraction question number 10th is 6 hole हमें difference निकाल ला है 6 hole 2 upon 3 10th question is 6 hole 2 upon 3 minus 3 hole 3 upon 4 3 hole 3 upon 4 mix fraction को हम fraction में change कर लेंगे 3 6 are 18 19 20 upon 3 minus 3 4 is 12 13 14 15 upon 4 अब हम LCM लेंगे LCM हमें पता है कितना आएगा LCM आएगा क्योंकि दोनों prime numbers हैं तो आपस में multiply हो जाएगे और 12 answer LCM आजाएगा तो हमारा 12 LCM आगया तो 20 की multiply देखिए 3 4s are 12 तो 4 से multiply हो गई minus 15 as it is 3 से आप देखिए यह इसकी इससे multiply इसकी इससे multiply है तो हमने directly multiply कर दिया तो अब कितना आगया 20 4s is 80 minus 15 3s are 45 upon 12 तो यह कितना आगया 10 में से 5 गए 5 7 में से 4 गए 3 35 upon 12 अब यह cancel नहीं हो सकता किसी number से तो हम इसको mix fraction में change कर देखिए 35 को divide किया 12 से 12 3s are 36 होता है तो 12 2s are जाएगा 24 तो कितना बचा 11 तो हम इसको क्या लिख सकते है 2 whole 11 upon 12 is the answer let's do question number 11th now question number 11th is 7 minus 5 whole 2 upon 3 question number 11th is 7 minus 5 whole 2 upon 3 तो देखिए 7 as it is अब इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 लिख देंगे मैंने आपको last questions में पिछले exercise में 5E में बताया हुआ है जब only number होता है तो इसके नीचे 1 लिख सकते है उससे उस number पे कोई फरक नहीं पड़ेगा minus 3 5s are 15 16 17 upon 3 अब LCM की आएगा देखिए दोनों prime number है 1B और 3B तो 1 3s are 3 आगया तो हमने 3 LCM में लिखा तो देखिए 7 की multiply जब prime numbers दोनों आपस में multiply होता है इसकी multiply इसके साथ इसकी multiply इसके साथ तो 3 से multiply हो गई minus 17 into 1 तो यह आगया 3 upon में 7 3s are 21 minus 17 1s are 17 तो यह कितना आगया यह आगया 4 upon 3 तो और इसको अगर हम mix fraction में देखिए तो क्या लिख सकते हैं देखिए 3 से divide किया 4 को तो 3 1s are 3 1 remainder बचा तो हम इसको लिख सकते हैं 1 whole 1 upon 3 is the answer let's do next question now question number 12 is 10 minus 6 whole 3 upon 8 12th question is 10 minus 6 whole 3 upon 8 तो हम 10 को क्या लिख सकते हैं 10 upon 1 लिख सकते हैं minus अब 8 6 up 48 49 50 51 प्लस 3 किया तो 51 अपन 8 अब LCM कितना आएगा देखिए नीचे के दोनों prime numbers है अब नीचे के numbers देखिए दोनों में कुछ भी common नहीं है तो 1 into 8 that is 8 आगया तो अब देखिए LCM 8 आगया तो 10 में किसकी multiply करेंगे इस 8 की multiply इसके साथ इसकी multiply इसके साथ क्योंकि यह दोनों numbers as it is LCM में आए थे 8 की multiply 10 के साथ और 51 में 1 की multiply तो यह कितना आगया 8 10s are 80 minus 51 upon 8 आया तो यह कितना आया 10 में से 1 गे is 9 7 में से 5 गे is 2 upon 8 अब मिक्स fraction में लिखेंगे तो कितना आएगा 29 को 8 से divide किया 3s are 24 तो कितना बज़ गया 5 तो यह आगया हमारा 3 whole 5 upon 8 is the answer जर जो अरे हम हैं म॥स्ड़ को कितना बज़ कर दो खिवखी बभ्याभारो वह हम दो यह हम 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 आग' रादी आनल से 1 तो आगया आगग पहल कितना आगया剛कु अ क्यों कितना घर्भा हमारा से